वेल्कम बेटा पार नंबर फोर अडुल्सेंस पॉपलेशन एंद चेप्टर इस पॉपलेशन चेप्टर इस पॉपलेशन चेप्टर 6 क्लास 9 जोग्रफी बेटा काफी इंपोरेंट टॉपिक है लास के दो थोड़ा ध्यान से देखना अब देखी बेटा इंडिया आने वाले टाइम में लोग कहते हैं बहुत जादा फूरे वल्ड को मीद इस से और इसका लॉजिक यही कि यहां अडुल्सेंस पॉपलेशन बढ़ती जा रही है वर्किंग में जो कनवर्ट होगी और इंडिया शायद आने वाले 20-30 साल में इसका नोट जलना 10-19 यह 10th में पूछा गाए अनटेश में बिटा यह पूछा है यह यह दो इस पर काम करती है नुटिशन रिकॉर्मेंट फॉर्ट आर हायर इसमें नुटिशन भी जादा चीन है प्रकिंग इस वर्किंग इस ताम बहुत बहुत है बहुत जादा और आध आगे देखो बात एक अब इंदिया एक है बनेन हैं जो और दोटोचेम को घ्लिटर अब बैस्ट के भाइनुक आज नहीं है इसे सब्सस्क्रा नेकर है क्या गुंस्ट गजाते हैं जोगल उब साफ़ाइब अन्हे कहते हैं जो गोल्ड की कमी हैं बोल देते हैं इसको ज्यादा फोकस नहीं किया किया और इसका solution भी यह है कि Education में न चीज़ें को जोड़ा जाए Health को और Education के साथ लिटरसी के साथ ये चीज़े बच्चों में जाए चलिए आगे चलते हैं NPP, National Population Policy, Most Important Subjective Question है, और इसमें बिटा, काफी अच्छा क्वेशन है, Subjective भी और आपका NTSP, देखे, हमने पीछे पड़ा था बिटा, कि एक Appropriate Population Policy चाहिए, जिसमें Health, Education, Success हो, यह सब चीज इंपूर्व हो जाएगी, Literacy इंपूर्व हो जाएगी, तो अच्छी पॉपलिशन पॉलिशी की बात करते हैं, तो इंडिया में पॉपलिशन पॉलिशी बनी भी, देखे, काम करना था इसको नाम रखा गया, एन पीप टूथाउजन इन प्लांड एफर्ट जो अब तक क्या था उसी के बेस पे थी देख एन पीप टूथाउजन में क्या क्या था बैटा यहां डोट लगा रहा है कि फीचर से क्वेश्चन बलाने ना इसका ठीक है पहला पॉइंट है कि इस पॉपेशनल पॉलिशी के एकोडिशन प्रीकमपसी पर लाइव बर्थ यानि 30 से नीचे इन्फेंट मॉर्डरी डेट को लेकर रहा है इन्फेंट मॉर्डरी डेट होता है जो पैदा होते है बच्चे एक साल के अंदर जिनकी डेथ होती है जिन्दा पैदा होएं पर एक साल से पहले जो मर जाते है तो उसको भी 30 से नीचे लेकर आना ताकि यह भी बात हो रही है तो उनसे इम्मुनाजेशन बनाया जाए लोगों का ऐसे डिजीज है जो प्रिवेंट कर सकते हैं बच्पन से उन्हें फिर प्रमोटिंग डिले मैरी से फॉर गल्स की मैरी को डिले किया जाए बड़ी एस में उनकी शादी हो और उसका भी बेनेफिट कहने कह प्लिषन पॉअलिशन निए बड़ी एस फ्र operate怎麼 को इस प्रोट कंट्री को मिलेगा later making family welfare in the program請पर सन्ट हो फेपली वेल्फैर को पीपल सेंञा बनाया कि लोग को डिजनल लोग फूद समध्याए इसीज़गी अब बात है को कि आ थो बात के थी निर्ज है जो बहुत यूथ होती है बहुत तीजी से ग्रोफ होती है उसके लिए भी पॉपलेशन पॉपलेशन को स्पेसिक पॉइंट है फटाफर इस पॉइंट को नूट करना है एंपीप टुजाजर एंडिफाइड अलोसे एज एज पॉपलेशन को बहुत अटेंचन चीह है क्योंकि एक ऐसी है जहां से अमारा फूचर देश काड़ डिसाइड होता है बिसाइंट की जो नीर उन पर भी इनने फोकस किया है फर्स्ट पॉइंट इंक्रोडिंग प्रोटेक्शन फ्रॉम दा अन्वार्ट प्रेजिंसी और सेक्वल टांसमेट होती है उनकी बच्चों को नॉलिज तो अन्वार् बच्चा जल्दी ना हो बच्चों के बिटर एक बड़ी इस के बाद ही चैल बेर हो और उससे कहने के हमारी आनेवली पॉपलेशन है वह हेल्थी होती है और जो डिले मैरीज होगी तो उस बच्चे को पढ़ने को मिलेगा पढ़ाई लिखाई होने के बद सकी शादी होगी तो इसको भी बड़ा फोकस किया गया नेक्स है एजुकेशन फोडल सेंस अबाद रिस्क ऑफ अन्प्रटर्टरी सेक्स ना हो इनकी नॉलिज भी बेटा उनको एजुकेशन के थू दी गई 9-10 पे आपके बहुत से चंप्र में ऐसी चीज़ें आपको दी गई हैं आगे हैं Making Contrastive Service Available to Affordable Contrastive Service वह ए है पीटा सेक्स के थूँ हम बात करते हैं चैल्ड बीर ना हो इसके भी Contrastive Service accessible हो एले चेक्सच अवलेबल ँह अफुडेबल हो आम आदमी के रीच में हो प्रोडिंटिंग फूट सप्लिमेंट्टिंट ये भी मिली क्योंकि नूटिस्इन सब्सक्राइबे पीछन अब भी बैलनस अब भी नीए बैलस तो इसके लिए भी बिटा इसमें प्रोविजरिन दिया गया स्टेंटिंग लीगल मेजर तो प्रिवेंट चाइड मैरेज चाइड मैरेज से बचने के लिए भी लीगल मैरेज बनाये के कानून बनाये के जिससे अगर ऐसा होता है कोई forcefully भी अगर चाइड मैरेज करता है उसको सदा मिले लास है people are the nation most valuable resource note करना बिटा सबसे important resource हमारे लिए people है human resource सबसे important बताया था natural यह हम कैसे manmade resource सब बिटा human पे बेस है तो human is a most valuable resource a well educated healthy population provides potential power और हमारी जो population educated होगी healthy होगी इसमें एक वड़ और एड़ कर देता हूँ skillful होगी आसका skill इंडिया का जमाना है बिटा skillful होगी तो बिटा हमारे लिए potential power बनेगी आने वाले future में देश डलप होगा population के साथ साथ वो हमारा जड़ी में role play कर पाएगा कुछ work करेगा ठीक है चलिए यहीं यह topic ओर होता है बिटा आपका और शोटी से exercise दिये इसको कर लेना प्लीज ज्यादा typical नहीं है mcq है और कुछ questions है ठीक है वैसे अंका assignment भेज दूगा आपको और अभी आपका work बसता है बिटा census 2011 आपको मिलेगा उसके बेस पे map भी आपको draw करना पड़ेगा इसका ठीक है और अच्छी questions भी बनाने है उसमें top states और top territories और bottom states और bottom territories आपको note करते होंगे ठीक है झालिक है ड्यूब बना है